इस वीडियो में दोस्तों डिस्कस करेंगे प्रिविए सेर के कॉश्चन जो भी इग्जामिनेशन कंड़क्ट करवाता है उसके जो पिछले साल के पेपर रहते हैं उनसे डारेक्ट कॉश्चन पूछ लिए जाते हैं हमारे जो अपकमिंग इग्जामिनेशन हैं उनमें और य यहां से ही जो है यहां पे कुछ चेंज करके वो कॉश्चन डाल देते हैं तो इसलिए जो हमें पिछले साल के जो पेपर रहते हैं उनको डिस्कस करना काफी ज़रूरी रहता है और बिलीब मी अगर आप डेली जो है इस वीडियो को देखेंगे क्योंकि मैं डेली एक वीड का मेरा पेट बैच भी शुरू होने वाला है एक जून से उसको भी आप जोइन कर सकते हैं उसका वीडियो का जो है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो वहां आपको पता चल जाएगा कि आपको कैसे जोइन करना है चले फिलाहाल जो है आज हम स्टार्ट करते है ठीक है एग्रेरियन नेचर की है तो यहां पर अंसर क्या होगा अग्रिकल्चर ओप्शन नंबर ए विल बी दा राइट अंसर अग्रिकल्चर ठीक है 122 पे चलेंगे फर्स्ट तिरंथकर जो था जैनिजम में वो कौन थे तो इसका राइट अंसर क्या होगा रिश्यव थ ठीक है रिश्यव नाथ जो है यह पहले तिरंथकर थे अगर आपको पूछा जाएगा कि टोटल तिरंथकर कितने हुए है जैनिजम में तो वो टोटल है आपके 24 कितने है 24 तिरंथकर अगर लास्ट का पूछा जाता है तो लास्ट है हमारे कौन महावीर लास्ट है हमारे मह और महावीर का दूसरा नाम क्या है वर्धमान महावीर का दूसरा नाम क्या है वर्धमान है अगर हम बात करें दोस्तों इनके बर्थ की तो इनका बर्थ जो है किस सिंबल से related है तो आपको याद रखना है लाइन से इस तरह के question भी पूछे जाते हैं अगर हम बुद्धा की ब इसके साथ साथ जो है महावीर का बर्थ के बारे में पूछा जाता है तो बर्थ कहां पे हुआ था तो कुंड गराम में कहां हुआ था कुंड गराम में हुआ था कुंड गराम ना देके वो आपको वेशाली भी दे सकता है क्या वेशाली भी दे सकता है तो कुंड गराम या फ या फिर वेशाली के अंदर, अब इनको knowledge, जो ज्ञान की प्राप्ति कहां पे होई थी, जिम्बिक ग्राम में, ये भी आपको याद रखना है, इनका जो रियल नेम था महावीर का, वो था वर्धमान, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, तो यहाँ पे जो फर्स्ट तिरुन्त करके हो थे आपके रिश्यवनाथ, देन 123 पे चलते हैं, वो थे आपके श्री गुप्त, जो फांडेशन रखी गई थे गुप्ता एंपायर की, वो किसके दौरा रखी गई थी, श्री गुप्त के दौरा रखी गई थी, लेकिन अगर आपको क्वेशन पूछा आता है, वो थे रियल फांडर ओफ गुप्ता डैनेस्टी, तो आपका अंसर क्या हो जाएगा, चंदर गुप्त फर्स्ट, ठीक है, गटोथकश गुप्त जो है, इनका बेटा था, अगर बात करें, श्री गुप्त और गटोथकश दोनों की, तो इन्होंने, जो टाइटल जो एक्वायर किया था, वो था महाराजा का, ठीक है, दोनों का जो टाइटल हुआ करता था, वो था महाराजा का, लेकिन जो चंदरगुप्त फर्स्ट थे, इनका टाइटल क्या था, तो महाराज अधिराज, ठीक है, महाराज अधिराज जो है, कि उनको बोला जाता थे, कोशन पूछा आता है, चंदरगुप्त फर्स्ट को, लेकिन श्रीगुप्त और घटोतकर्ज का था महराजा ठीक है तो यह सब चीजे जो है से रिलेटेड़ आपको यहाँ पर याद रखनी है इसके बाद अगर हम बात करें चंदर गुप्त फस्ट की तो मैंने आपको बताया कि इन्होंने गुप्त एरा को स्टार्ट किया था ठीक है कि अभररर फार्ट के तो यह थे कब स्टार्ट हुआ? 319 AD में जो है यह गुप्त एरा स्टार्ट किया गया गुचंदर गुप्त फस्ट के दौरा यहाँ पर ऐप्शन में कुमार गुप्त फस्ट भी है देखिए कुमार गुप्त फस्ट से रिलेटेड आपको चीजे याद है इन्होंने अश्मुमेग यग्य करवाया था sacrifice करवाया था यह important चीज है इनके time पे first time जो है हूनों का हून जो थे उनका attack हुआ था तो जो गुपता डैनिस्टी थी वो किंसे हारी थी हूनों का अक्रमन हुआ था उनसे हारी थी इससे important चीज यहाँ पे यह आजा दी है कि कुमार गुपत फर्स्ट नहीं जो है यहाँ पे नालंदा विश्विधाले जो है आपका नालंदा युनिवरस्टी उसकी foundation रखी थी तो यह भी आपको याद रखना है अब बात कर की जाएगी कि यहाँ पे हुनों को जो है हुनों को attack होता है तो उनको किस ने हराया था तो सकंद गुपत ने थेक है इनका बेटा था कुमार गुपत का सकंद गुपत उन्होंने जो है पहले हुनों को हराया था लेकिन बाद में यहाँ पे इनकी हार होती है जो बाद में यहां पे HPSS भी नहीं तो आपके अलाइड जो नाइब तसीलदार पेपर है उसमें पूछ लिये जाएगा भिटारी और जुनागड जो एंक्रिप्शन है किस से रिलेटेड है गुपता एंपायर से रिलेटेड है और खासकर किस राजा से रिलेटेड है सकंद गुपत से ओक जो थी आपकी साथवाहं डानेस्टी साथवाहणों को हरा के जो है बाद में यहां पर पल्लव डानेस्टी आती है और इनकी यहां पर कैपिटल पूछी गये है तो इसका रायट अनसर होगा काँची काँची काँचे साथ सात चालुक चालुक के साथ eh Над Jahr उप्लवों क्यों से कौन लड़ रहा था उस समय वो थे महेंदर वर्मन ठीक है महेंदर वर्मन वर्सिस पुलकेशियन टू चलुकिया के साइड से थे पुलकेशियन टू और जो पल्लव थे उनकी साइड थे आपके महेंदर वर्मन तो पुलकेशियन टू ने महेंदर वर्मन को हरा दिया था य की capital क्या थी तो वा था पी थी इनकी ओके अगर question पूचा जाए कि most powerful question पूचा जाए कि most powerful ruler कौन था आपका पल्लवा dynasty से तो वो था नर्सीम वर्मन first ठीक है नर्सीम वर्मन first जो था ये first जो सबसे important और powerful ruler था पल्लवा dynasty से related okay so ये बातें आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं 125 पर चलेंगे खिल्जी सुल्तान जो थे दिल्ली डैनेस्टी में ठीक है दिल्ली सल्तनत में तो वो क्या थे तुर्क थे अफगान थे मंगोल थे यहां तो वो थे टर्किश okay option A का सही अंसर हो जाएगा सबसे पहले यह देख लीजिए अब अगर हम बात करें दिल्ली सल्तनत में कितने जो है kingdom आए हैं अलग लग तो वो थे आपके जलालुदीन खिलजी जो है इनके founder थे और कब फाउंड की गई थी 1290 में जो है यहां पे खिलजी dynasty foundation रखी गई अब इनके सबसे इंपॉर्टन रूलर थे अलाउदीन ओके और अलाउदीन का जो रेल नाम अगर पूछा जाएगा तो क्या था अली गुर साप ठीक है क्या थ अली गुर साप यह maximum student को नहीं पता होगा अली गुर साप was the real name of अलाउदीन खिलची अब यह ऐसा ruler था पहला Muslim ruler था जिसने South India पे ज्यादातर South India के पार्ट को capture किया था तो यह भी question पूछा आता है अच्छा इसके इलावा क्या-क्या important चीज़े हैं इन्होंने जो शराब थी liquor intoxicant जो भी हुआ करते थे उनको prohibited कर दिया था इसके साथ साथ जो है इन्होंने एक spy network बनाया जिसको मुनहियान कहा जाता था ठीक है मुनहियान एक spy network था उसका यह नाम था इसके लावा जो है news reporter हुआ करते थे इनके टाइम पे उनको बारीद के नाम से जाना जाता था बी जिसका नाम था दिवाने मुस्त खराज दिवाने मुस्त खराज यह बहुत ज़्यादा important question है पूछा जाता है दिवाने मुस्त खराज क्या था एक revenue department था इसके अलावा दिखिए इनके time के जो दो important writer थे वो कौन थे अमीर खुसरो सबसे पहले यह question पूछा जाता है कि अमीर आपको बाते याद रखनी है इसके लावा दिखिए soldier की direct recruitment हुआ करते थी इनके time में ठीक है और उसका नाम था अर्जे ममालिक ठीक है अर्जे ममालिक यह भी आपको याद रखना है दाग और हुलिया की जो प्रथा थी वो किसने start की थी वो भी अलाव दिन खिलजी ने start की यह भी आपको याद रखना है जो military department हुआ करता था उसका नाम क्या था दिवाने अर्ज ठीक है क्या था दिवाने अर्ज हुआ करता था ओके सो यह बाते आपको यहाद रखनी है important है examiner पूछता है इन्होंने नई city की foundation रखी थी जिसका नाम था siri ठीक है तो siri city की जो है foundation क इसने रखी थी अलाओ दीन खिल जी ने इसके अलावा दिखिए इन्होंने दो monuments बनाए जो important है that is जमात खाना मस्जिद जमात खाना मस्जिद और दूसरा जो है अलाई दर्वाजा अलाई दर्वाजा तो यह दो important जो है monuments इन्होंने यहाँ पे बनाए थे इस बात को पूछ चली next चलते हैं 126 question ब्रामनी kingdom जो था यह किसके दारा found किया गया था अलाओ दिन हसन के दारा option B इसका right answer हो जाएगा okay so next is 127 गांधी जी का एक favorite song था जिसका नाम था वैशनव जनतो okay so यह जो है song किसने लिखा था script किसने किया था तो यह थे चुनी लाल इसका option A इसका साही answer ह गांधी जी से related एकना question पूछ लिया जाता है इनके ओपर एक किताब लिखी गई है unto the last ठीक है unto the last यह काफिवार question पूछा आता है किसने लिखी है तो Ruskin Bond ने यह किताब लिखी है यह question पूछा गया है previous papers में तो याद रखिएगा then 128 की बात करते हैं who was the first woman president of Congress तो पहली woman जो ह President Congress की वो थी Annie Vicent, Annie Vicent साथ ही साथ जो है इनकी founder भी है, INC की founder कौन थे तो A.O.Hume, sorry, sorry, यहाँ पे मैं A.O.Hume बोड़ रहा हूँ, Annie Vicent was the first woman president, Annie Vicent जो थी पहली woman president थी, अगर founder की पूछा जाएगा तो founder कौन थे, A.O.Hume थे, okay, A.O.Hume थे, अभी A.O.Hume सभी को मालम होगा इनक founder थे, अब दो member और थे, founding member जो कहा जाते हैं, Indian National Congress के दोनों का नाम आपको याद रखना है, that is, दादा भाई नरो जी, एक है दादा भाई नरो जी, एक है D.E. वाचा, ठेक है, so यह भी founding member थे, याद रखना, A.O.Hume तो थे ही, real founder, साथ ही साथ दादा भाई नरो जी, और question पुछा जाता है, तो W.C. Banerji, ठेक है, W.C. Banerji was the first president of Indian National Congress, जिसकी foundation, जो है, यहाँ पे पहली meeting जो थी, 28 December 1985 में हुई थी, कहाँ पे हुई थी, Bombay के अंदर हुई थी, कहाँ पे हुई थी, Bombay के अंदर हुई थी, important है, याद रखिएगा, ओके, तो तेजपाल संस्कृत पा कब तक रहे है, General Secretary, Indian National Congress के, तो 1885 से लेके, 1906, जब 1906 में क्या, अपका Muslim League बना था, कहाँ पे बना था, धाका के अंदर, तो तब तक, जो है, यहाँ पे यह General Secretary थे, यह बाते आपको याद रखना है, ओके, तो यह जो है, important चीज़ें, इससे related, एक और question पुछा है था है, Indian National Congress का गठन हुआ था, तो उस समय जो है, Viceroy कौन थे, तो याद रखेगा, Lord Dufferin, ठीक है, Lord Dufferin was the Viceroy, when Indian National Congress was established, तो यह भी question पूछा याता है, याद रखेगा, A.O. Hume जो थे, यह क्या थे, A.O. Hume थे, आपके Retired Civil Services के, एक Britishers थे, Retired Civil Services Officer थे, यह भी आपको याद रखना है, Okay, so these were the important things, आगे चलते हैं, हम अब बात करेंगे, पॉलिटी के question को जो है, guys, मैं next video में discuss करूँगा, आज के लिए बस इतना ही, वीडियो को like जरू करेंगा, वीडियो अच्छा लगता है, तो इसी तरह से जो है, हम daily एक वीडियो लेके आएंगे, जिसमें हम previous question को जो है, discuss क करेंगे, साथ ही साथ जो हमेरा, next जो वीडियो रहेगा, वो हमारा, जो हम हिमाचल दरपन को cover कर रहे हैं, उसको जो है, उससे related रहेगा, तो मिलेंगे next lecture में, तब तक लिए, जयाहिन